नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे godrej properties कंपनी के बारे में। इस कंपनी का एनालिसिस करेंगे और स्टॉक में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रहा है। इस स्टॉक में क्या है, एक मौका बन रहा है बाइंग के लिए या तो फिर इसमें कुछ प्रॉब्लम है, इस वीडियो में हम बात करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स अगर बात करेंगे godrej properties कंपनी के बारे में, ये एक बहुत बड़ा ग्रुप है, गोदरेज ग्रुप है। तो ये कंपनी जो है प्रॉपर्टीज सेगमेंट में, रियल एस्टेट सेगमेंट में है। और कंपनी का अगर मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे जो कि इकतालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। और इसमें अगर हम बात करेंगे डेट के बारे में, zero point five seven percentage का डेट है। अगर यहाँ पे ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे 2598 इसका ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है पंद्रह सौ रुपये के पास में ट्रेडिंग हो रहा है। बहुत बड़ा भारी गिरावट देखने को मिला है स्टॉक में। अगर हम इसका क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं यहाँ पे, जो कि क्वार्टरली रिजल्ट यहाँ पे बहुत बड़ा इंपैक्ट आया था मार्च 2021 को अगर आप देखेंगे, यहाँ पे माइनस वन नाइन्टी टू करोड़ का यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न दिखा था। उसके बाद में यहाँ पे 17 करोड़ का पॉजिटिव रिटर्न है, उसके बाद में 36 करोड़ है, उसके बाद में 39 करोड़ है। उसके बाद में अगर हम देखते हैं यहाँ पे बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में 8236 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व है। तो रिजर्व में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी बढ़िया सा कंपनी है। अगर इसी हिसाब से हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, ये एक Multibagger स्टॉक है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे देखिए एफआई का होल्डिंग जबरदस्त होल्डिंग है, 29.85% का एफआई के पास में होल्डिंग है, डीआई के पास में 4.09% का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में ओनली 7.63% का होल्डिंग है, जो कि एक Multibagger स्टॉक तो है ही। क्योंकि यहाँ पे आप अगर देखेंगे ये स्टॉक में देखिए यहाँ पे 10 साल में 17% का पॉजिटिव रिटर्न दिया, इतना बड़ा करेक्शन के बावजूद भी। अगर 5 साल की रिटर्न आप चेक करेंगे 32% का पॉजिटिव रिटर्न है। अगर आप 3 साल का भी रिटर्न चेक करेंगे 28% का पॉजिटिव रिटर्न है। ठीक है, तो अगर इसका अगर चार्ट पैटर्न भी देखेंगे ना, बहुत जबरदस्त चार्ट पैटर्न है जो कि अप ट्रेंड चार्ट है। ठीक है, इसमें कोई बिल्कुल शक नहीं है। लेकिन अगर इसी हिसाब से देखेंगे स्टॉक में जो गिरावट हो रहा है, इसमें हमें अपॉर्चुनिटी की तरह लेना चाहिए या तो फिर लेकर जाना चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स देखिए स्टॉक में अभी ये जो रेड कलर का लाइन है 100 डे का मूविंग एवरेज है, और ये जो ब्लैक कलर का लाइन है 200 डे का मूविंग एवरेज है। फ्रेंड्स अगर आपको अगर यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू में कैसे चार्ट पैटर्न सेटिंग करते हैं अगर उसको आपको सीखना है तो यहाँ पे आप जरूर आ सकते हैं, यहाँ पे प्लेलिस्ट में, या तो फिर डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे प्लेलिस्ट में आएंगे तो यहाँ पे technical chart and stock selection कैसे करते हैं और टेक्निकल चार्ट पैटर्न कैसे सेटिंग करते हैं, यहाँ पे 15 वीडियो यहाँ पे है। ये 15 वीडियो में से आप अगर देख लेंगे तो आपको बहुत बढ़िया सा नॉलेज मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे अगर इस हिसाब से देखेंगे, यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज 100 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा बिकवाली हुआ है स्टॉक में। लेकिन उससे पहले अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक में क्यों बोल रहा हूँ इसके पीछे की रीजन है, मुझे ऐसा लगता है स्टॉक में भारी गिरावट हो चुका है। यहाँ पे वॉल्यूम भी जितना वॉल्यूम यहाँ पे सेल होना था हो चुका है, तो अभी इतना बड़ा गिरावट स्टॉक में देखने को नहीं मिलेगा। अगर फिर भी स्टॉक यहाँ से अगर गिरता है ना तो ये लेवल जरूर देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। आप अगर देखेंगे इससे पहले स्टॉक ने यहाँ पे एक बार सपोर्ट भी लिया है, आप देखिए यहाँ पे ये जो 1242 का लेवल है ये बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर स्टॉक यहाँ से करेक्शन होता है ये लेवल भी जरूर हमें देखने को मिल सकता है। अगर इसी हिसाब से देखेंगे कितना परसेंटेज का गिरावट हमें देखने को मिल सकता है वो जरूर हम देखेंगे। यहाँ पे एक पंद्रह परसेंटेज का गिरावट हो सकता है। अगर मार्केट सिनारियो, ग्लोबल मार्केट की सिनारियो की वजह से स्टॉक अगर गिरता है तो यहाँ पे पंद्रह परसेंट का गिरावट देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर ये लेवल पे अगर हम देखते हैं ये भी एक, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन पे अभी स्टॉक अभी भी खड़ा है। तो अगर हम देखेंगे ये एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन ये भी है, ठीक है, जो जिस लेवल पे अभी स्टॉक खड़ा है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे यहाँ से कितना परसेंटेज का गेन हमें मिल सकता है। अगर इस हिसाब से अगर हम स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे तो कितना परसेंटेज का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स, ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं आपको बोल रहा हूँ पोजीशन बनाना मतलब आपको पोजीशन बनाना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी स्टॉक में आपको पोजीशन बनाना है, बाय करना है तो फिर सेल करना है, आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, ठीक है। आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद में आप बाय कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं। इसमें ये जो वीडियो है एजुकेशनल पर्पज के लिए है, तो इसमें मेरा बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करके मेरे साथ में पर्सनली जरूर जुड़ सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर इसी हिसाब से फ्रेंड्स में बात करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे इस हिसाब से अगर फ्रेंड्स बात करेंगे, मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में ये जो लेवल है, ये लेवल पे अगर आप बाय करते हैं फिर भी आपको कोई बुरा नहीं है, बहुत बढ़िया सा लेवल है। ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है वो एक बार जरूर देख लेंगे। इस हिसाब से अगर हम देखते हैं ये स्टॉक में एक 44 परसेंटेज का गिरावट हो चुका है। तो मैं हमेशा कोई भी स्टॉक में बाइंग करने के लिए बोलता हूँ तो वहाँ पे मैं जरूर देखता हूँ, मैं खुद भी पोजीशन उस हिसाब से भी पोजीशन बनाता हूँ जहाँ पे मुझे करेक्शन पे स्टॉक मिल रहा हो और वहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशियो कैलकुलेटिव हो, तो उस हिसाब से मैं हमेशा स्टॉक में बाइंग करता हूँ। अच्छा सा स्टॉक सिलेक्शन करता हूँ और बढ़िया सा बाइंग लेवल पे बाई करता हूँ और अपना टारगेट पे निकल जाता हूँ। स्टॉक टारगेट निकल पे मतलब सेल करके निकल जाने के बावजूद अगर स्टॉक वहां से 10-20% का मूव होता है फिर भी मुझे कोई गम नहीं है। और दूसरा पॉइंट है, अगर मैं बाई करने के बाद में स्टॉक अगर वहां से 10-20% गिर भी जाता है फिर भी मुझे कोई गम नहीं है, क्योंकि Stock Market में मुझे पता है एग्जैक्ट बॉटम और एग्जैक्ट टॉप किसी को नहीं पता, ठीक है। और वैसे तो हम बहुत, अगर इसी हिसाब से फ्रेंड्स हम बात करेंगे, मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है स्टॉक में अगर हम पोजीशन अभी बना के चलेंगे तो यहाँ पे अगर double two nine four target तक अगर लेके चलते हैं तो यहाँ पे हमें एक फिफ्टी एट परसेंटेज का गेन मिल सकता है, ठीक है। ये जो लेवल है यहाँ से अगर फिफ्टी एट परसेंटेज का अगर एक साल भी लग जाए, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा पैसे बनता है फिफ्टी एट परसेंट, ठीक है। मेरा तो एक्सपेक्टेशन हमेशा रहता है थर्टी परसेंट का, अगर उसी हिसाब से थर्टी परसेंट से अगर एबव भी आपने गेन कर लिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपको फिफ्टी एट परसेंटेज का गेन मिल रहा है। अगर आपको एक साल भी लग जाए ये टारगेट अचीव होने के लिए तो भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो मैं क्यों बोल रहा हूँ उसके पीछे की रीजन है, ये स्टॉक में कैसे अचीव कर सकते हैं और मैंने इससे पहले भी लिया है, बहुत बढ़िया सा प्रॉफिट गेन किया है। कैसे गेन किया है वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा, ठीक है। यहाँ पे जब वहाँ पे कोरोना के टाइम पे, कोविड के टाइम पे स्टॉक में करेक्शन आया था, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने बाई किया था, ठीक है। बाई करने के बाद में मैंने अपना टारगेट पे जरूर निकल गया था, ऐसा नहीं कि टारगेट पे निकलने के बाद में फिर भी होल्ड किया, मैंने ऐसा कभी करता नहीं हूँ। जब टारगेट आता है उस टाइम पे इमीडिएटली निकल जाता हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये जो लेवल है ना, तो ये लेवल के हिसाब से मैंने यहाँ पे बाइंग किया था। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कप विथ हैंडल बन रहा था, ठीक है। यहाँ पे कप बना, उसके बाद में यहाँ पे एक हैंडल बना, ठीक है। तो इस हिसाब से मैंने यहाँ पे देखिए, मैंने इस लेवल पे बाइंग किया। यहाँ पे मूविंग एवरेज को ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पे इस हिसाब से मैंने इस लेवल पे बाइंग कर लिया, जो कि यहाँ पे यहाँ पे बाई किया, ठीक है। इस हिसाब से मैंने जब यहाँ पे बाई किया ब्रेकआउट आने के बाद में, तो यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया। ब्रेकआउट के आने आने के बाद में मैंने बाई किया और इस लेवल पे मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया, ठीक है। जो कि यहाँ पे कितना दिन मुझे लगा, यहाँ पे 294 डेज और कितना परसेंटेज का प्रॉफिट मिला मुझे, 48 परसेंटेज का प्रॉफिट मिला। फ्रेंड्स अगर 48% का प्रॉफिट मिलता है अगर यहाँ पे 294 डेज में, मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है। मैं हमेशा बोलता हूँ ना, 30% का मेरा एक्सपेक्टेशन रहता है। अगर 30% से ज़्यादा आ जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर 30% अगर हम लेके चलते हैं, हमें अगर ज़्यादा परसेंटेज मिल जाता है तो बहुत अच्छा है। अगर 30% से अगर हम एक्सपेक्टेशन 100% रखेंगे, 50% रखेंगे, तो हम 30% गेन करेंगे तो फिर हमें बहुत निराश होना पड़ेगा। तो इसीलिए मेरा जो टारगेट है 30% अगर हम टारगेट अचीव करते हैं, हमारा पोर्टफोलियो ढाई से तीन साल में 100% का गेन मिल सकता है। तो एक बहुत बढ़िया सा गेन हो सकता है, ठीक है। अगर इंट्राडे से, अगर एफ एन ओ से अगर हम अगर कंपेयर करेंगे तो भी बहुत बढ़िया गेन होता है, ठीक है। क्योंकि हमें एफ एन ओ और इंट्राडे के चक्कर में रहेंगे तो फिर अपना पोर्टफोलियो में बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, तो बहुत रिस्की है। तो इसीलिए मेरे हिसाब से जो भी swingtrade करना चाहते हैं, ठीक है, जो कि जॉब के साथ में, मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया सा गेन हो सकता है। आपको थर्टी परसेंट गेन अगर एक साल में बन जाए तो बहुत अच्छा पैसा होता है, ठीक है। तो अगर इसी बेस पे मैंने ये स्टॉक में एंट्री लिया, अपना forty seven percent, forty eight percent का गेन ले लिया और अपना प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। देखिए यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में कितना बड़ा सा मूव आया वो जरूर देखिए आप। आप अगर देखेंगे मैंने प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में यहाँ पे टू डेज में कितना परसेंटेज का गेन आया आप जरूर देखिए। यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंटेज का गेन आया, ठीक है। और मेरा जो फ्रेंड्स जो मेरा एक फ्रेंड है तो उसने खुद मेरे को बोला कि तूने बहुत बड़ा लॉस किया, तो यहाँ पे जब प्रॉफिट बुकिंग किया, यहाँ पे देख थर्टी थ्री परसेंटेज का मूव तेरा दो दिन में यहाँ पे तेरे हाथ से निकल गया। भाई ऐसा कोई गारंटी नहीं होता है कहाँ पे स्टॉक ऑपरेटर कहाँ से लेके कहाँ पे सेल करेंगे, कहाँ तक लेके जाएंगे, वो किसी को नहीं पता, ठीक है। हम तो बहुत छोटे आदमी है, ठीक है, हमें तो इतना भी, हम अपना टेक्निकल एनालिसिस के बेस पे हम लेके चलते हैं तो अपना प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं जहाँ पे अपना टारगेट निकल करके आता है, ठीक है। इस हिसाब से मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया, उसके बाद में स्टॉक, स्टॉक कहीं पे भी जाए हमें कोई मतलब नहीं है। हम बाय करने के बाद में दस बीस परसेंट जब गिर जाता है उस टाइम पे भी हम होल्ड करके रखते हैं, और प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में स्टॉक जब बढ़ जाता है फिर भी हमें कोई गम नहीं होता है, ठीक है। ये, ये कॉन्सेप्ट के हिसाब से मैं लास्ट पाँच साल से कर रहा हूँ। फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया वीडियो, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, ठीक है, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और वीडियो को जरूर शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। लेकिन मेरे हिसाब से ये जो स्टॉक है तो यहाँ पे अगर आप लेके चलते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका टारगेट यहाँ पे डबल टू नाइन फोर तक लेके चल सकते हैं, फिफ्टी एट परसेंटेज का गेन है। अगर इसके लिए आपको एक साल भी लग जाए तो मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन के बारे में बात करेंगे, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये स्टॉक में यहाँ पे फोर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे फोर लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया जो कि ट्वेंटी एट परसेंटेज का डिलीवरी में उठाया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। बहुत अच्छा सा ग्रुप के साथ में, बहुत अच्छा सा कंपनी के साथ में अगर हम ट्रेड करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर कोई भी स्टॉक में आप बाय करते हैं, अगर आप प्रॉफिट अगर प्रॉपर टाइम पे अगर आप प्रॉफिट बुकिंग नहीं किए तो आप फिर टाइम करेक्शन पे जा सकते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग किया तो उसके बाद मैं काफ़ी दिन तक करेक्शन पे रहा ना, तो इसीलिए आपको टाइमली प्रॉफिट बुकिंग करना जरूरी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पर व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया वीडियो में।